पुरी यानि हिंदूओं के चारो धामों में से एक धाम शहर जिसकी सुबह और शाम जगनाथ में है समंदर की लहरें जिसके पग पकारती हैं और उडीशा की संस्कुती जहां रची वसी है देश के सबसे बड़े और प्रभावशाली मंदिरों में से एक जगनाथ मंदिर पुरी में ही स्थित है मंदिर के बड़े होने का अंदाज़ा इस पात से ही लगाया जा सकता है कि दुनिया की सबसे बड़ी रसोई यहां मौजूद है जिसमें रोज 50,000 से ज्यादा लोगों का खाना बिना गैस की मदद से करीब 750 चुनों पर बनता है हर साल पुरी में होने वाली रथ यात्रा में दुनिया भर से लोग बड़ी तादाद में शामिल होते हैं जगनात मंदिर होने की वज़े से पुरी साल भर आध्यात्मिक पर्यटन का केंद बना रहता है इसी वज़े से केवल पुरी को नहीं बलकि उड़ीशा की भी अर्थ विवस्था को काफी बेहतर बल मिलता है 2011 की जन करना के मताबिक पुरी में खरीब 19 लाग की अबादी है जिसमें से करीब 83 प्रतिशत अबादी गाउं में और 17 फीसदी अबादी शहरों में रहती है पुरी क्षेत की अनुसूचित जाती के लोगों की संख्या करीब 15.5 फीसदी है वहीं अनुसूचित जन जाती के लोग एक दशमलव चार साथ सीचद है 2014 में पुरी लोगसभा सीच पर करीब 14 लाग वोटर्स थे 1952 में पुरी में पहली बार चुनाव हुए पहले कॉंग्रस और फिर भीजू जनता दल का दबदबा ही इस सीच पर रहा है मौजूदा सांसद पिनाकी मिश्रा पहली बार 1996 में कॉंग्रस के टिकट पर चुनाव जीते थे कॉंग्रस में रहे पिनाकी मिश्रा 2009 के लोगसभा चुनाव में भी बीजेडी के टिकट पर पुरी से चुनाव जीते पिनाकी मिश्रा और बीजेडी का प्रभुत्व 2014 के चुनावों में भी काइम रहा और वो फिर जीत कर संसत पहुंचे पुरी लोकसभा सीट पर बीजेपी कभी भी नहीं जीती है इस बार बीजेपी ने इस सीट से उस नेता को उतारा है जिसने बीते बरसों में देश भर में अपनी पहचा टीवी डिबेट्स के जरीए बनाई है संबित पात्रा बीजेपी के उम्मीदवार के तौर पर पुरी से चुनावी मैदान में है और सोशल मीडिया पर अलग-अलग बजेओं से चुनावी चर्चा का हिस्सा बने हुए है लेकिन इस लोग प्रियता का वोटों में तब्दील होना इतना आसान नहीं है क्योंकि उनका सामना बीजेडी के मौझूदा सांसद और जमीनी नेता की पहचान रखने वाले पिनाकी मिश्रा से है कॉंग्रेस पार्टी ने सत्य प्रकाश नाइक को पुरी से अपना उमीदवार बनाया है देज मेरा रंग रेज ये बाबू गाट गाट यागटा जादू जेस मेरा रंग रेद ये बाबू जेसे बाबू